गुद मॉर्निंग स्टूडेंट्स देखो पिटा गुद मॉर्निंग एवरिवान सब कैसे हैं सब ठीक है ओके हमने दो चैप्टर पूरे किये चैप्टर नमबर 14 और चैप्टर नमबर 15 चैप्टर 14 का वीडियो आपको मिल गया होगा बेटा 15 जो आगे के जो भी वीडियो वो भी आपको मिल जाएंगे ठीक है ना और जो चैप्टर आज हम पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर के question answer, pdf, exercise वो आपको ओल्रेडी प्रोवाइड करवा दिये I hope आपने उसके question answers learn किये होंगे और करे होंगे बुक में भी ठीक है तो आज हम करते हैं बेटा चैप्टर की reading एक बार फिर से मैं आपको exercise और question answers भी करके बताऊंगे यहीं पे तो जल्दी से निकाल लिये बेटा चैप्टर नमबर 16 खचुआ और खरगोश निकाल लिया तो अब हम start करते हैं अपना चैप्टर जो क्या है एक चित्रकता है चित्रकता का मतलब होता है बेटा जो pictures के माध्यम से आपको बताई गई है ठीक है तो चले देखो once again फिर से मैं कहूंगी कि यह ना part के बारे में हम पहले जानेंगे ठीक है तो सबसे पहले part के बारे में तो प्रस्तुत चित्रकता हमें सिखाती है कि हमें कभी अपने किसी गुड़ पर घमंड नहीं करना चाहिए क्योंकि घमंडी व्यक्ति को अंत में नीचा ही देखना पड़ता है इसका मतलब यह है बेटा कि कोई भी अगर quality हमारे अंदर होती है तो उस पर हमें कभी भी proud भी करना चाहिए क्योंकि कभी न कभी जो यह हम proud करते है न तो जो व्यक्ति होता है proud करने वाला उसका जो घमंड होता है कभी न कभी तो तूट ही जाता है तो अगर आपके अंदर कोई quality है कुछ अच्छे गुण है तो उनको उन गुणों को अच्छे कामों में प्रयोग में लेना चाहिए नए कि किसी को बार बार यह जताना चाहिए कि मेरे पास ऐसा है मैं ऐसा हूँ ऐसे नहीं करना चाहिए ठीक है तो यह सीख मिलती है हमें इस कहानी से कच्छवा और खर्गोश से तो अब हम स्टार्ट करें ठीक है ना चलो देखो सबसे पहले खर्गोश कहता है अरे भाई कैसे हो एक मिनट सबसे पहले उपर से स्टार्ट करें किसी वन में एक खर्गोश और एक कच्छवा रहते थे वन यानि कि जंगल में एक कच्वा और एक खरगोश रहते थे खरगोश को अपने तेज दोड़ने पर बड़ा घमंड था किसको था घमंड? खरगोश को, किस बात का था? वो बहुत तेज दोड़ता था ना, इस बात का उसे घमंड था एक दिन वे खरगोश अपने पडोसी कच्छवे के पास गया और बोला क्या बोला अरे भाई कैसे हो बहुत दिन हो गए तुम दिखाई नहीं दिये इसलिए मैंने सोचा कि क्यों न चलकर तुमारा हाल चाल ले लू ठीक है ना तो वो कहता है कि वे खरगोश जो उसको तो थाई घमंडी किस चीज का घमंड था तेज दोडने का तो वो क्या करता है एक बार आप उसके पडोस में रहने वाले कच्छवे के पास जाता है और कहता है कि बहुत दिन हो गए तुम दिखाई नहीं दिये तो मैंने सोचा कि चलो तुमारे समाचारी ले ले लेते हैं कि सब ठीक है कि नहीं है ठीक है तो चल अब देखो आगे फिर क्या होता है नहीं भाई अब ये कौन केता है कच्छुवा किय रहा है खरगोश से नहीं भाई ऐसा नहीं है मैं तो बहुत दिन से कहीं गया ही नहीं और तुम बताओ ठीक है खरगोश से कहा कच्छवे नहीं कि मैं तो यहीं था सब कुछ ठीक है मैं तो कहीं गया ही नहीं था और तुम बताओ अब कैसे क्या है तो कच्छवा कहता है चलो हम दोनों दोड लगा और देखते हैं कि कौन विजयी होता है ठीक है अब खरगोष खच्वे से कहता है चलो हम रेस लगाएं है ना दोड लगाएं और देखते हैं कि कौन जीतता है किसको रेस को ठीक है ना अब आगे देखो अब कच्वा बोलता है खरगोष से अरे नहीं भाई मैं तुमारे साथ दोड कैसे लगा सकता हूँ यानि कच्वा क्या कहता है उसे मना कर देता है कि मैं तुमारे साथ दोड नहीं लगा सकता है ना तब क्या होता है हाँ मैं जानता हूँ तुमें मुझसे डर लगता है कि तु तुम हार जाओगे ये किस ने कहा खरगोश ने किस से कहा कच्छवे से कि मैं जानता हूं तुम्हें मुझसे डर लगता है क्योंकि तुम हार जाओगे यानि हारने के डर की वज़े से तुम मना कर रहे हो है ना तब कच्छवा कहता है नहीं भाई ऐसी बात नहीं है चलो जब तुम इतना कह रहे हो तो दोड लगा ही लेते हैं अब जब उसने इस तरह से बोला खरगोश ने कि तुम हार के डर से नहीं कर रहे हो तो कच्छवा कहता है कि चलो ऐसी बात नहीं है लेकिन अब तुम कह रहे हो तो दोड लगा ही लेते हैं ठीक है दोनों के बीच दोड होती है यानि दोनों दोडना शुरू करते है काश में भी तेज दोड सकता एसा कौन सोचने लगा कच्छवा कि काश में भी खरगोश की तरह तेज दोड सकता है ना अरे अभी तो कच्छवा बहुत पीछे है क्यों न मैं थोड़ा आराम कर लू अब ये किस ने कहा खरगोश ने उसने जब पीछे मुड़ के देखा कि कच्छवा तो अभी बहुत पीछे है तो वो यहां तक पहुंचेगा तब तक मैं ऐसा करता हूँ थोड़ी देर आराम कर लेता हूँ और वो क्या करता है एक पेड़ तो थोड़ी देर आराम करने था कौन खरगोश लेकिन उसको आराम करते करते क्या आ गई नींद आ गई और वह सो गया ठीक है और कच्छवा क्या करा कच्छवा लगातार आगे चलता रहा ठीक है वो बिना रुके आगे चलता रहा अब देखो अरे ये क्या कच्छवा तो म बहुत आगे चला गया ठीक है बहुत आगे निकल चुका है मैं विजय हुआ मैंने खरगोश से पहले विजय रेखा पार की मैं तो जीत गया यानि कच्छवा क्या हुआ कच्छवा कहता है कि मैं जीत गया मैंने खरगोश को हरा दिया और खरगोश से पहले मैंने वो लाइन क् ठीक है तो वो क्या होता है खचवा बहुत खुश होता है तो ऐसा क्यूं हुआ किस कारण से करगोश की हार हुई उसके घमंड के कारण उसने अपने तेज दोडने पर बहुत घमंड किया था इस कारण से उसे हार का सामना करना पड़ा और कचवा दोड कैसे जीता बेटा वो बिनार रूखे, लगातार आगे बढ़ता गया, इसलिए उसने जीत हासिल की, तो है ना मज़ेदार कहानी, चित्रकता अच्छी लेगी आप सबको, येस, अब चले बेटा आगे, देखो, इसमें है word meaning, वन का मतलब होता है, जंगल, हाल चाल मींज, कुशल समाचार, डर, भय, घमंड, अभिवान, विजय, जीतने वाला, रेखा यानि की लाइन, ठीक है, अब है activity, sorry, let's practice अभ्यास, तो सबसे पहले हैं oral, तो सही उच्चारण कीजिये, तो इनको कैसे बोलते बेटा, खरगोश, दौड, हालचाल, विजयी और आराम, है ना, अब आगे है, oral question answer, first question है, वन में कौन रहते थे, तो कच्छवा और खरगोश, second है, दोड लगाने के लिए किस ने कहा था, खरगोश ने कहा था, आगे हैं, पेड के नीचे कोन आराम कर रहा था, तो खरगोश आराम कर रहा था, ठीक है ना, अब है written question answer, यानि लिखने वाले, तो पहला है बेटा, कर, खरगोश और कच्छवा कहां रहते थे, गुफा में, घर में या वन में, तो कहां रहते थे वो, वन में तो right answer is, वन में, next है, अपने तेज दोडने पर किसे घमंड था, खरगोश को, कच्छवे को या गिलहरी को, किसे घमंड था, खरगोश को, next है, दोड किसने जीती, किसी ने नहीं, कच्छवे ने या खरगोश ने, यस, कच्छवे ने दोड जीती, अब आगे चले, fill in the blanks, तो देखो, fill in the blanks में क्या है, first है, box में कुछ help, box में कुछ words दिये गए है, इन words को हमें सही जगह पर लिखना है, तो एक वन में एक कौन आएगा, कच्छवा, और एक खरगोश रहते थे, ठीक है, next है, खरगोश, हाल, चाल, जानने के लिए कच्छवे के पास गया, और last है बेटा, खरगोश मजे से, किसके नीचे सो रहा था, पेड के नीचे सो रहा था, ठीक है, अब आगे चलते हैं, ये है बेटा question answer, ठीक है, तो कर लेते हैं फटाफट, वेसे तो मैंने आपको भेज दिये थे, लेकिन एक बार कर लेते हैं, ठीक है, तो अमारा first question है, खरगोश को किस बात का घमंड था, तो answer note करते हैं, अम कर का, ठीक है, तो खरगोश को, खरगोश को अपने तेज दोडने पर बहुत घमंड था, ठीक है ना, समझ में आ गया, अब आगे हैं, next question, कच्छुआ दोड कैसे जीता, तो इसका answer लिखे हैं, अब हम यह में अटा देती हूँ, तो लिखते हैं, answer खर कच्छुआ बिना रुके, बिना रुके, आगे, बढ़ता गया, और जीत गया, ठीक है, and last question है, यहाँ पे, खर्गोष किस कारण से हार गया, जब हम पाट पढ़ रहे थे, तब भी मैंने आपको बताया था, ठीक है, तो खर्गोष अपने घमंड के कारण हार गया, ठीक है, हो गये question answers, अब आगे चलते हैं, देखो, grammar में, व्याकरण में, कि निम ने लिखिए छब्दों को शुद्ध करके लिखिए, तो यह सब क्या है बेटा, गलत लिखे हुए है, तो हमें इने सही लिखना है, तो देखो, first है, इसलिए, second है, मुझ से, यहाँ पर आ जाएगा, कच्छुवे, मात्रा छोटी आएगी, और नीचे आ जाएगा, विजयी, ठीक है ना? कर लिया सबने, अब चलते हैं, next question पे, question number two, कि निम ने लिखिए शब्दों का प्रयोग करके वाक्य बनाईए, तो इसके लिए मैंने आपको बताया था, कि आप खुद भी कोई साभी sentence इसमें आप frame कर सकते हैं, ठीक है? मैं लिखती हूँ, जरूरी नहीं, आप वोई वाक्य बनाएं, आप कोई दूसरा वाक्य भी बना सकते हैं, तो कर लेते हैं एक बार इनको, तो फर्स्ट वर्ड है विजई, तो विजई का हम बनाएंगे कच्छुआ, दौड में विजई रहा, ठीक है? नेक्स्ट है वन, तो लिख देंगे हम कच्छुआ और खर्गोश वन में रहते थे, कच्छुआ और खर्गोश वन में रहते थे, और लास्ट है दोड, ठीक है? यही यह लिख सकते हैं, खर्गोश दोड में हार गया, ठीक है? और इसके अलावा अगर आपको कोई दूसरा वाक्य बनाना है, तो आप भो भी बना सकते हैं, अब थर्ड क्वेस्टन है बेटा, निमने लिखके शब्दों के उल्टे अर्थ वाले शब्द लिखिये, यानि इनका उल्टा लिखना है, अपोजिट लिखना है, ठीक है? तो पहला है डर, तो इसका बन जाएगा बेटा, निडर, दिन का क्या हो जाता है? रात, जीत, हार, भाई, वेहन, सोना, ये सोना गोल्ड वाला नहीं है, ये सोना यानि नींद लेना, तो सोना, जागना, और लास्ट है पास, दूर, ठीक है? आगया समझ में सबको, सबने कर लिया ना, I hope आप सबने कर लिया होगा, मैंने आपको पहले से ही ये सब प्रोवाइड करवा दिया है, ठीक है? तो इसी के साथ बेटा हमारा चैप्टर पूरा हुआ, मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में